दोस्तों, 12th के बाद दरोगा बनने के लिए क्या करना चाहिए, कौन सा विषय लेना चाहिए, फिजिकल की तैयारी कैसे करें और दरोगा बनने के बाद वेतन कितना मिलेगा आदि बहुत से सवाल आपके मन में भी होंगे, जिनके जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। दोस्तों, दरोगा पुलिस चौकी का इंचार्ज होता है, जिसे हम सब इंस्पेक्टर या उप निरीक्षक के नाम से भी जानते हैं। इनके कंधे पर दो स्टार लगे होते हैं और साथ ही लाल नीले रंग का फीता लगा होता है, जिन्हें प्रति माह चालीस हजार से बावन हजार रुपए के लगभग वेतन मिलता है। तो किसी भी राज्य में दरोगा बनने के लिए कैंडिडेट का ग्रेजुएशन पास होना जरूरी होता है। तो अगर कैंडिडेट ने 12th पास कर ली है, चाहे किसी भी विषय से की हो, इसके बाद कैंडिडेट को ग्रेजुएशन करनी होगी। ग्रेजुएशन में BA, BSc, BCom, BTech, BBA, BCA आदि में से कोई भी कोर्स कर सकते हैं और किसी भी विषय में कर सकता है। इसके साथ ही कैंडिडेट को अपनी दौड़ और एक्सरसाइज पर भी काम करना चाहिए, जिससे कि फिजिकल के समय कैंडिडेट को किसी तरह की समस्या ना हो। और साथ ही कैंडिडेट को किसी इंस्टीट्यूट से कोचिंग भी ले लेनी चाहिए। इसके साथ ही दरोगा बनने के लिए कैंडिडेट की आयु सीमा भी मैटर करती है, जो कि 21 से 28 साल के बीच में होनी चाहिए। इसमें ओबीसी वालों को 3 साल की और एससी एसटी वालों को 5 साल की छूट दी जाती है। और पुरुष जनरल ओबीसी एससी कैंडिडेट की हाइट 168 सेंटीमीटर और पुरुष एसटी वालों की हाइट 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए। यही महिला जनरल ओबीसी एससी वालों की हाइट एक सौ बावन सेंटीमीटर और महिला एसटी वालों की हाइट एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर होनी चाहिए। और छाती पुरुष जनरल ओबीसी एससी वालों की उनासी सेंटीमीटर और एसटी वालों की 77 सेंटीमीटर होनी चाहिए। और इसमें फूलने के बाद 5 सेंटीमीटर का फुलाव भी आना चाहिए, जिसके अनुसार जनरल ओबीसी एससी वालों की फूलने के बाद चेस्ट 84 सेंटीमीटर और एसटी वालों की 82 सेंटीमीटर होनी चाहिए। और वजन सिर्फ महिलाओं का नापा जाता है, जो कि 40 किलोग्राम के लगभग होना चाहिए। साथ ही पुरुषों को 25 मिनट में 4.8 किलोमीटर और महिलाओं को 14 मिनट में 2.4 किलोमीटर की दौड़ भी पूरी करनी होती है। इसके साथ ही बॉल थ्रो में पुरुषों को 50 मीटर और महिलाओं को 16 मीटर बॉल फेंकनी होती है। लॉन्ग जंप में पुरुषों को 13 फीट और महिलाओं को 8 फीट तक कूद लगानी होती है। चिनिंग अप में कम से कम 5 और अधिकतम 10 लगाने होते हैं और स्किपिंग में 1 मिनट में अधिकतम 80 बार और कम से कम 55 बार रस्सी कूदनी होती है। इसकी भर्ती प्रक्रिया में लिखित परीक्षा, फिजिकल, मेडिकल टेस्ट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। और लिखित परीक्षा में general Hindi, general knowledge, numerical and mental ability, रीजनिंग और मैथ आदि विषयों से प्रश्न पूछे जाते हैं। और दोस्तों, दरोगा से संबंधित और अधिक जानकारी के लिए आप यह वीडियो देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इससे संबंधित आपका कोई भी प्रश्न है तो हमें कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिएगा।